अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन पे क्लिक करें नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए इट्स टोटली फ्री आपके इतने प्यार और सपोर्ट के लिए आप लोग इतने अच्छे अच्छे इतने प्यारे परे कमेंट्स करते हैं जिनको पढ़के लगता है कि बस दिन बन गया So once again, thanks to all of you for your extreme love and support So channel start करनी के लिए मेरे पास 3 reasons है First of all, like any other woman, I want to be independent So then you will ask, why do you think this feeling after these days Why did I have no job for so many years? Because before marriage, I and my husband had decided that I will not do a job क्योंकि उनका मानना था कि अगर हम दोनों job करेंगे तो दोनों घर से बाहर रहेंगे और ना हम एक दूसरे को time दे पाएंगे और ना ही बच्चों को तो बच्चों की अच्छी परविश के लिए यह जरूरी है कोई एक पेरेंट हमेशा उनके साथ रहे और उनको गाइड करता रहे और इससे पेरेंट्स और बच्चों के रिलेशन्शिप में अंडर्स्टैंडिंग बनी रहती है और यह हमारा पर्सनल डिसीजन है और मुझे हमारे इस डिसीजन पर प्राउड है और आज जब बच्चे बड़े हो गए हैं और उनको हर छोटी छोटी चीज़ के लिए मेरी उतनी जरूरत नहीं है So I decided to start my career on YouTube Because YouTube is the best job that you can do from home और हर लेड़ी की एक खुद की पहचान भी होनी चाहिए जुरूरी नहीं है कि वो किसी और के नाम से ही जानी जाए तो independent होने के साथ साथ मैं ये भी चाहती थी कि कुछी सही पर लोग मुझे मेरी नाम से पहचाने Second reason मैं aware करना चाहती हूँ उन लोगों को जो कहते हैं कि हमारे पास fitness के लिए time नहीं है मैंने observe कि लोग super busy हैं अपने काम में Especially women जो neglect कर रही हैं अपनी health को और अपने dreams को Family की take care करना बहुत अच्छी बात है लेकिन neglecting your health and dreams are not right तो अपनी busy life को आप सब के साथ share करके मैं बताना चाहती हूँ कि अगर मैं कर सकती हूँ तो आप क्यों नहीं Fitness phobia मुझे बच्पन से ही है और चीजों को manage करना मैंने अपनी mom से सिखा है आप लोग comment करके पूछते हैं कि आप इतनी चीजों को manage कैसे कर लेती हैं स्टेंडर में थी तो दो बर हॉस्पिटलाइज हुई थी अपनी वेट लूज के चक्कर में क्योंकि तब मुझे पता नहीं था एच्वल में की बेट कैसे लूज करते हैं अबरिज तब मेरा वेट 48-49 kg रहता था तो जैसे ही 50-51 हुआ तो स्किपिंग स्टार्ट कर देती थी और खाना पीना बंद और रिजल्ट अबर इन दा हॉस्पिटल बहुत डांड पड़ी मिलको बहुत मार भी पड़ी मुझे इसी चक्कर में बट तब पता नहीं था लेकिन अब मैं ऐसा नहीं करती हूँ मैं कहना चाहूँ कि आप सब सुपरबुमन हैं बस थोड़ी सी प्लानिंग और सिस्टम की जरूत होती है मुझे सुपरबुमनाने के लिए मैं क्रड़िक करती हूँ अपनी मॉम को बहुत डान पड़ती थी स्लो काम करने के लिए वो हमेशा कहती थी कि फास्ट करो मुझे सुस्त लोग बिल्कुल पसंद नहीं है तो बस दर के मारे करते रहे और आज चीजों को मैनेज करना भी आ गया जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ थर्ड रिजन इस I want to learn अचली नोबड़ी इस पर्फेक्ट आपको सिखाओं और कुछ मैं आपसे सीखूं जिन्दगी कैसे जीते हैं यह मैंने उन ही से सीखा है मेरी ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं जिसका स्लूशन मेरे पापा के पास ना हो जब भी उनके पास बैठेंगे तो दो बातें सीख के ही उठेंगे मेरे बच्चे बहुत लगी हैं कि उनके पास ऐसे नानू है सीखना हमारी जूरत है तो शेर करते रहें अपने एक्स्पिरियंसे मेरे साथ और नेवर इग्नोर और हैल्थ और दो ऐसी चीज़े हैं जिनकी इंपॉर्बंस हम तब तक नहीं समझते जब तक हम उन्हें खो नहीं देते तो कमेंट सेक्शन में शेर करें अपनी स्किल्स और अपनी व्यूज तोर्स लाइफ थैंक्स फर वाचिंग एग्स वाचिंग एग्स वीडियो तिल दिन भाई टेक्यर और स्टेवड़ी